Hello guys, welcome back to the channel. आज हम बात करेंगे 2007 की मूवी the virgin territory के बारे में। मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक आदमी दिखाया जाता है जो चर्च की पेंटिंग कर रहा था। उसे कई दिनों से पैसे नहीं मिले थे, इसलिए वो बहुत ही गुस्सा था और पैसे लेने के लिए चर्च के फादर के पास जाता है। लेकिन वहां जाके वो देखता है कि प्लेग के चलते चर्च के फादर की डेथ हो गई है, जो देख के वो बहुत ही ज्यादा अपसेट हो जाता है। लेकिन फिर वो देखता है कि पास ही में फादर के कपड़े पड़े हुए हैं। वो उन कपड़ों को उठाता है और अब से फादर की तरह रहने का डिसाइड करता है। दूसरी तरफ हम लोरेंजो नाम के एक आदमी को देखते हैं जो किसी से बच के भाग रहा था। वो जिससे बच के भाग रहा था उसका नाम जर्मीनो था। जर्मीनो लोरेंजो को पकड़ नहीं पाता है, इसलिए वो अपने सोल्जर्स को ऑर्डर देता है लोरेंजो को पकड़ने के लिए। लोरेंजो भाग के अपने दोस्तों के पास जाता है, जो उससे कहते हैं कि तुम अब इस सिटी में मत रहो, अगर तुम यहाँ रहोगे तो जर्मीनो तुम्हें जरूर मार देगा। लोरेंजो भी वहाँ से भागने लगता है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें पंपीनिया दिखाई जाती है। पंपीनिया एक प्रिंसेस थी जिसके फादर एंड मदर की हाल ही में डेथ हुई थी। अब उसका इस दुनिया में कोई भी नहीं था। तभी जर्मीनो उसके पास आता है और इस बात का फायदा उठाने की कोशिश करता है। वो उससे पूछता है कि अब तुम क्या करोगी, लेकिन पंपीनिया कहती है कि मुझे अभी नहीं पता है, लेकिन हाँ मुझे इतना पता है कि मेरे मदर एंड फादर ने रशिया के राजकुमार से मेरी शादी करवाने की बात कही थी। और ऐसा कह के पंपीनिया वहाँ से जाने लगती है। लेकिन तभी जर्मीनो कहता है कि तुम्हारे पेरेंट्स ने मुझसे बहुत ही ज्यादा पैसे उधार लिए थे और अब तुम्हें वो उधारी चुकानी पड़ेगी। ये सुनकर पंपीनिया बहुत ही ज्यादा टेंशन में आ जाती है। जर्मीनो कहता है कि तुम्हारे पास अब ज्यादा पैसे नहीं बचे हैं और तुम्हारे पास दौलत के नाम पर बस ये घर ही बचा है, तो अगर तुम यह घर अपने पास रखना चाहती हो तो तुम्हें मुझसे शादी करनी पड़ेगी। जो सुनकर पंपीनिया बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लोरेंजो भाग रहा है और पीछे ही जर्मीनो के सोल्जर उसके पीछे पड़े हुए हैं। जब वो भाग रहा था तो उसे रास्ते में एक आदमी मिलता है जो एक डेड बॉडी को लेकर जा रहा था। लोरेंजो से पूछता है कि ये आदमी कौन है, तो वो बताता है कि ये आदमी एक गूंगा बहरा है जो चर्च में काम करता था। ये सुनकर लोरेंजो खुश हो जाता है। उसे समझ में आता है कि आदमी मर गया है तो चर्च में दूसरे वर्कर की जरूरत जरूर होगी, तो वो चर्च में जाने का डिसाइड करता है। तभी वो सोल्जर से बचने के लिए पेड़ के ऊपर छुप जाता है। सोल्जर जैसे ही वहां से निकल जाते हैं वो पेड़ से उतरने की कोशिश करता है, लेकिन तभी पेड़ टूट जाता है और वो नीचे गिर के बेहोश हो जाता है। तभी कुछ नन्स वहां से निकलती हैं और वो लोरेंजो को लेकर चर्च में आ जाती हैं। नन्स जब चर्च में आती हैं तो वो लोरेंजो को देखकर बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड फील करती हैं और लोरेंजो को अजीब तरीके से टच करने लगती हैं। अब लोरेंजो भी होश में आ गया था, लेकिन वो उन्हें रोकता नहीं है क्योंकि अब उसे भी मजा आने लगा था। तभी नन की हेड आती हैं और वो पूछती है कि आदमी कौन है, तो नन्स बताती हैं कि यह आदमी एक गूंगा बहरा है। जो सुनकर हेड खुश हो जाती है क्योंकि उसे एक ऐसे ही आदमी की तलाश थी जो चर्च में काम कर सके। उसके बाद लोरेंजो नहा रहा था, तभी नन्स भी उसके पास आती हैं और वहाँ पे उसके साथ नहाने लगती हैं। हेड को इसीलिए एक गूंगे बहरे आदमी की जरूरत थी ताकि चर्च में जो भी चीजें हो वो किसी को भी जाकर बता नहीं पाए। दूसरी तरफ हम पेम्पिनिया को देखते हैं जिसके पास जर्मीनो आता है। जर्मीनो कहता है कि तुम्हारे पास अब एक ही रास्ता है कि तुम मुझसे शादी कर लो। पेम्पिनिया को ये सब चीजें पसंद नहीं आती हैं, इसलिए वो जर्मीनो से जान छुड़वाने के लिए चर्च में आ जाती है और कुछ दिन चर्च में ही रहने का डिसाइड करती है, जहां उसकी नज़र लोरेंजो पर पड़ती है। वो नन से पूछती है कि वो कौन है, तो नन्स बताती है कि वो लोरेंजो है और वो गूंगा बहरा है और वो इस चर्च का माली है। ये सुनकर पंपीनिया बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती है क्योंकि उसे लोरेंजो पसंद आने लगा था। अब एक दिन लोरेंजो अपना काम कर रहा था, तभी एक नन उसके पास आती है और उसे अपने साथ इंटीमेट होने के लिए कहती है। लोरेंजो भी उसे लेकर झाड़ियों में चला जाता है, जो चीज़ पंपीनिया देख लेती है और बहुत ही ज़्यादा जेलस फील करती है क्योंकि उसे अब लोरेंजो पसंद आने लगा था, लेकिन वो कुछ भी नहीं कहती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि टाउन में रशिया का प्रिंस जर्जस्की आ चुका है। जर्जस्की आकर जर्मिनो से कहता है कि उसकी और पंपीनिया की शादी होने वाली है, लेकिन जर्मिनो कहता है कि नहीं, पंपीनिया अब मुझसे प्यार करती है और मुझसे शादी करने वाली है। ये सुनकर जर्जस्की गुस्सा होकर वहां से जाने लगता है, लेकिन तभी रास्ते में एक आदमी उसे मिलता है जो उसे एक लेटर देता है और उससे कहता है कि पंपीनिया दूसरे शहर में तुम्हारा इंतजार कर रही है। ये सुनकर वो खुश हो जाता है और वहां से दूसरे शहर के लिए निकल जाता है। फिर हम देखते हैं कि दो नन्स लोरेंजो के पास आई हैं, जिन्हें पता चल चुका है कि बाकी नन्स लोरेंजो के साथ क्या करती हैं और वो भी यही करना चाहती थी। फिर वो लोरेंजो को सिड्यूस करती हैं, तो लोरेंजो भी उन दोनों के साथ इंटीमेट होने के लिए अग्री हो जाता है। जब वो वहां से जा रही थी तो पंपीनिया ये सब कुछ देख लेती है। अब एक दिन लोरेंजो जब अपना काम कर रहा था तो वो गाना गाते गाते अपना काम कर रहा था, जो चीज़ पंपीनिया देख लेती है और समझ जाती है कि लोरेंजो गूंगा नहीं है। फिर वो नेक्स्ट डे लोरेंजो के रूम में जाती है और उसकी आंखों पर पट्टी बांधती है और उसे कहती है कि मैं तुम्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद करती हूँ और मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ। फिर वो उसे किस करती है और वहाँ से चली जाती है। लोरेंजो फिर अपना आँख की पट्टी हटाता है, लेकिन वहाँ कोई नहीं होता है और उसे ये पता भी नहीं चलता कि उसके रूम में कौन आया था क्योंकि उसने आँख पर पट्टी बांधी हुई थी। फिर कुछ दिन बाद पंपीनिया का वहाँ से जाने का टाइम आ जाता है, लेकिन वो जाने से पहले हेड नन को बताते हुए जाती है कि लोरेंजो गूंगा और बहरा नहीं है। वो ऐसा इसलिए करती है क्योंकि वो किसी को भी लोरेंजो के साथ नहीं देखना चाहती थी और वो लोरेंजो से बहुत ही प्यार करती थी। ये सुनकर हेड नन बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और लोरेंजो के कमरे में जाती हैं और गुस्से में उसे वहाँ से बाहर निकाल देती हैं। लोरेंजो बाहर खड़ा ही था, तभी वो देखता है कि पंपीनिया वहाँ से जा रही है। वो पंपीनिया से कहता है कि क्या मैं तुम्हारे साथ चल सकता हूँ? और पंपीनिया तो ऑलरेडी उसे प्यार करती थी, इसलिए वो इस चीज़ से बहुत ही खुश हो जाती है। फिर वो उसे लेकर अपने साथ महल में आ जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जर्जस्की रास्ते में जा रहा था, तभी वो पानी पीने के लिए रुकता है, जहाँ पे उसे नहाते हुए एक लड़की दिखाई देती है। वो उससे पूछता है कि क्या तुम पंपीनिया को जानती हो? मैं रशिया का राजकुमार हूँ और मेरी और पंपीनिया की शादी होने वाली है। वो लड़की कहती है कि मैं ही पंपीनिया हूँ। अब जर्जस्की ने कभी भी पंपीनिया को देखा नहीं था, इसीलिए वो उस लड़की की बात मान लेता है क्योंकि वो लड़की भी दिखने में बहुत ही ज्यादा सुंदर थी। दूसरी तरफ महल में जब लोरेंजो और पंपीनिया खाना खा रहे थे, तभी लोरेंजो बताता है कि उसे चर्च में एक लड़की से प्यार हो गया था, जिस लड़की ने उसकी आंख पर पट्टी बांधी थी और उससे कहा था कि वो उससे प्यार करती है और शादी करना चाहती है। यहाँ पे पंपीनिया समझ जाती है कि वो उसी के बारे में बात कर रहा है। फिर वो उससे पूछती है कि तुम उस लड़की को कैसे पहचानोगे और कैसे ढूंढोगे? तो लोरेंजो कहता है कि मैं कैसे ना कैसे करके उस लड़की को ढूंढ ही लूंगा।
अब पंपिनिया उसके पास आती है और उसे बताने ही वाली होती है कि वही वो लड़की है, लेकिन तभी वहाँ पे जर्मिनो आ जाता है और जर्मिनो वहाँ पे लोरेंजो को देखकर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है और लोरेंजो उससे अपने साथ लड़ने के लिए चैलेंज करता है। दोनों की लड़ाई होती है, लेकिन तभी लोरेंजो हारने लगता है और जर्मिनो उसे मारने ही वाला होता है, लेकिन तभी पंपिनिया कहती है कि अगर तुमने लोरेंजो को मार दिया तो मैं तुम्हारे साथ कभी भी शादी नहीं करूंगी, जिससे वो लोरेंजो को नहीं मारता है लेकिन उसे काल कोठरी में बंद करवा देता है। नेक्स्ट मॉर्निंग जर्जिनो पंपिनिया के पास जाता है, जहाँ पे पंपिनिया कहती है कि मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन उसके लिए तुम्हें लोरेंजो को छोड़ना होगा। तो जर्मिनो उसकी बात मान जाता है और वो अपने दो आदमियों को कहता है कि वो लोरेंजो को जाकर जंगलों में छोड़ आए। फिर वो दो आदमी लोरेंजो को लेकर चले जाते हैं। दूसरी तरफ फादर आता है जिसे पंपिनिया पैसे देती है और कहती है कि मुझे इस आदमी से शादी नहीं करनी है, तो जितना हो सके आप इतनी शादी को कैंसिल करने का ट्राई करो। यहाँ हम देखते हैं कि ये वही आदमी है जो स्टार्टिंग में हमें मूवी में दिखाया जाता है, जो पेंटिंग कर रहा था। उसके बाद हम जंगल में देखते हैं कि वो दो आदमी लोरेंजो को मारने के लिए जंगल में लेके आए थे, लेकिन तभी लोरेंजो भी उन पर अटैक करके उन्हें बेहोश कर देता है। वहीं हम दूसरी तरफ जर्जस्की को देखते हैं जो कि पंपिनिया के पास जा रहा था, तो लोरेंजो भी उसके पीछे पीछे वहां पे जाता है, जहां हम देखते हैं कि जर्मिनो जबरदस्ती पंपिनिया के साथ शादी कर रहा है। जर्जस्की सबको रोकता है, लेकिन उसके बाद कोई भी नहीं मानता है। फिर जर्जस्की सबको अपनी गन दिखाता है। गन देखकर जर्मिनो डर जाता है और वहां से भागने लगता है। जर्जस्की एक एक करके सभी को मार देता है और फिर वो एंड में जाकर जर्मिनो को भी मार देता है। फिर वो पंपिनिया के पास जाता है, लेकिन पंपिनिया कहती है कि मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती हूँ क्योंकि मैं किसी और से प्यार करती हूँ। फिर वो उसके पास जाता है, लेकिन तभी वो अपने मुंह पर से कपड़ा हटाती है। तो जर्जस्की कहता है कि तुम वो पंपिनिया नहीं हो जिससे मैं प्यार करता हूँ। तभी पीछे से एक लड़की आती है जिसका नाम मलीसा था, जो कि पंपिनिया की बहुत अच्छी फ्रेंड थी, जिसे देखकर जर्जस्की कहता है कि ये मेरी पंपिनिया है, मैं इससे शादी करूंगा। और ये सुनकर पंपिनिया भी खुश हो जाती है। फिर पंपिनिया लोरेंजो के पास जाती है और उससे कहती है कि वो उससे प्यार करती है और उससे साथ शादी करना चाहती है, लेकिन लोरेंजो कहता है कि मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता हूँ, मैं किसी और से प्यार करता हूँ। तो पंपिनिया कहती है कि ठीक है, लेकिन क्या तुम मुझे किस कर सकते हो। फिर लोरेंजो से किस करने के लिए रेडी हो जाता है। जब लोरेंजो से किस करता है तो उसे समझ में आ जाता है कि पंपिनिया ही वो लड़की है जिसने उसे चर्च में किस करा था, और वो दोनों हमेशा हमेशा साथ में रहने के लिए अग्री हो जाते हैं। और यहीं पर ये मूवी खत्म हो जाती है। तो एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.